दोस्तों, अयोध्या के श्री रामलला के मंदिर परिसर में एक ऐसी विचित्र और चमत्कारी घटना घटी है जिसे देखकर वहां उपस्थित सुरक्षाकर्मी और भक्तजन चौंक गए। दोस्तों, यह घटना बहुत ही चमत्कारी और विचित्र घटना है। ayodhya ram mandir में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद 23 जनवरी से मंदिर को आम भक्तों के लिए खोल दिया गया। सुबह तड़के से ही अपने प्रभु के दर्शनों के लिए मंदिर में भक्तों का सैलाब उमड़ पड़ा। मंदिर श्रद्धालुओं से खचाखच भर गया। इतनी बड़ी संख्या में लोग रामलला के दर्शनों के लिए पहुंचे कि मंदिर परिसर में पैर रखने तक की जगह नहीं थी। भक्ति के इस सैलाब में मंदिर में एक बेहद अद्भुत घटना घटी जिसे देखकर सभी लोग हैरान हो गए। मंदिर में तैनात सुरक्षाकर्मियों की माने तो इस घटना को देखकर वो भी चौंक गए। ये घटना किसी चमत्कार से कम नहीं था। उन्हें ऐसा एहसास हुआ कि जैसे स्वयं परम भक्त हनुमानजी अपने आराध्य प्रभु श्री रामलला के दर्शनों के लिए मंदिर में आए हैं और दर्शन के बाद चले गए। आइए इस घटना के बारे में विस्तार से जानते हैं। दोस्तों, मंदिर ट्रस्ट ने कहा कि Shri Ram janmabhoomi Mandir में एक ऐसी चमत्कारी और विचित्र घटना घटी है जिससे वहां उपस्थित सभी भक्तजन और सुरक्षाकर्मी चौंक गए। लगभग शाम 5:50 पर एक बंदर दक्षिणी द्वार से गूढ़ मंडप से होते हुए गर्भगृह में प्रवेश करके उत्सव मूर्ति के पास तक पहुंच गया। बाहर तैनात सुरक्षाकर्मियों ने देखा, वे बंदर की ओर यह सोचकर भागे कि कहीं बंदर उत्सव मूर्ति को जमीन पर ना गिरा दे। परंतु जैसे ही पुलिसकर्मी बंदर की ओर दौड़े, वैसे ही बंदर शांत भाव से भागते हुए उत्तरी द्वार की ओर आ गया और श्री रामलला की मूर्ति को प्रणाम करके पूर्व दिशा की ओर बढ़ा और दर्शनार्थियों के बीच से होता हुआ बिना किसी को कष्ट पहुंचाए पूर्वी द्वार से बाहर की ओर निकल गया। वहां उपस्थित सुरक्षाकर्मी कहते हैं कि ये घटना किसी चमत्कार से कम नहीं थी। ये घटना ऐसी लगती है जैसे मानो स्वयं हनुमानजी श्री रामलला के दर्शनों के लिए आए हों। दोस्तों, अयोध्या में अभी तक सभी घटनाओं में यह घटना सबसे विचित्र घटना थी और ये घटना सभी सुरक्षा कर्मियों के लिए किसी चमत्कार से कम नहीं थी। दोस्तों, अयोध्या की यह जानकारी आपको कैसी लगी? यदि हमारी जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के पास शेयर करें। जय राम जी।